माँ की ममता। आम के पेड़ पर एक सुरीली नाम की चिड़िया रहती थी। उसने खूब सुंदर घोंसला बनाया हुआ था, जिसमें उसके छोटे छोटे बच्चे साथ में रहते थे। वे बच्चे भी उड़ना नहीं जानते थे, इसीलिए सुरीली उन सभी को खाना लाकर खिलाती थी। एक दिन जब बरसात तेज़ हो रही थी, तभी सुरीले के बच्चों को ज़ोर से भूख लगने लगी। बच्चे खूब ज़ोर से रोने लगे। इतना ज़ोर से कि सुरीली को उनका रोना अच्छा नहीं लग रहा था और वो उनको चुप करा रही थी। लेकिन बच्चे चुप होने का नाम नहीं ले रहे थे क्योंकि वो भूख से तड़प रहे थे, इसीलिए वो चुप ही नहीं हो रहे थे। सुरीली सोच में पड़ गई, इतनी तेज़ बारिश में खाना कहाँ से लाऊँगी? मगर खाना नहीं लाया तो बच्चों की भूख को कैसे शांत किया जाएगा? बच्चों की भूख कैसे शांत होगी? काफ़ी देर सोचने के बाद सुरीली ने एक लंबी उड़ान भरी और पंडित जी के घर पहुँच गई। पंडित जी ने प्रसाद में मिले चावल, दाल और फलों को आँगन में रखा हुआ था। चिड़िया ने देखा और बच्चों के लिए अपने मुँह में ढेर सारा चावल रख लिया और झटपट वहाँ से उड़ गई। घोंसले में पहुँच के चिड़िया ने सभी बच्चों को चावल का दाना खिलाया। बच्चों का पेट भर गया और अब सब चुप हो गए और आपस में खेलने लगे। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि संसार में माँ की ममता का कोई जोड़ नहीं। माँ चाहे वो जानवरों की हो, पक्षियों की हो या इंसानों की, माँ माँ होती है और वो अपनी जान विपत्ति में डालकर भी अपने बच्चों के हित में कार्य करती है, उनके लिए अच्छा सोचती है। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आती हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे हर किसी को नैतिक शिक्षा से भरी कहानियाँ सुनने को।